जय हिंद प्यारे दोस्तों। Delhi Jal Board के अंतर्गत दोस्तों रिक्रूटमेंट आउट हुई थी, तीन टाइप के अलग अलग पोस्ट आउट हुई थी, लेकिन हम आज की इस वीडियो में बात करेंगे एसोसिएट फेलो की पोस्ट के बारे में। काफी बच्चों के कमेंट सेक्शन में मैसेज आ रहे हैं कि सर इसमें कितनी पोस्ट है और क्या ये जो पिछहत्तर हजार रुपये पर मंथ के हिसाब से सैलरी मिलेगी ये सही है, और इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है, क्या ऐसे अप्लाई करना है, क्या पूरा प्रोसेस रहेगा, कैसे कैसे क्या पूरा प्रोसेस है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का और सिलेक्शन प्रोसेस का, तो सारी बातें इन डेप्थ एनालिसिस करेंगे। तो वीडियो को पूरा जरूर देखना, सबके साथ शेयर जरूर कर देना। चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। अपने चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर कर देना। तो बेसिकली दोस्तों Delhi Jal Board के अंतर्गत तीन टाइप की अलग अलग पोस्ट आउट हुई हैं। हम इस वीडियो में बात करेंगे एसोसिएट फेलो की पोस्ट के बारे में। टोटल पोस्ट है दोस्तों पंद्रह। इसमें पिछहत्तर हजार रुपए पर मंथ के हिसाब से आपको सैलरी मिलेगी। जी हाँ, आपने सही सुना है, पिछहत्तर हजार रुपए पर मंथ के हिसाब से आपको सैलरी मिलेगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के तौर पे इसमें साफ साफ मेंशन किया गया है कि आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, सिक्सटी परसेंट कम से कम मार्क्स होने चाहिए, उससे कम नहीं होने चाहिए दोस्तों। मिनिमम सिक्सटी परसेंट क्राइटेरिया निर्धारित करा गया है। इसी के साथ साथ आप फ्रेशर सारे अप्लाई कर सकते हैं, इसमें कहीं भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया। डिजायरेबल क्वालिफिकेशन मांगी गई है, वो आप रीड आउट कर सकते हैं एडवर्टाइजमेंट में, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, गो थ्रू जरूर कर लेना। उसके साथ साथ आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, ये परमानेंट पोस्ट नहीं है, ये कॉन्ट्रैक्चुअल टेम्परेरी पोस्ट है दोस्तों, तो इसको आप समझ लीजिएगा ये कॉन्ट्रैक्चुअल पोस्ट है। अब देखिए काफी बच्चे इसमें कंफ्यूज हो रहे हैं कि सर इसको अप्लाई कैसे करना है और लास्ट डेट के बारे में। तो इसका जो नोटिफिकेशन आउट हुआ था दोस्तों वो तीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को आउट हुआ था। उसमें आप पैंतालीस डेज ऐड कर लीजिए तो वो इसकी लास्ट डेट है। देखिए तीस नवंबर में पैंतालीस डेज ऐड कर लीजिए। बात करते हैं अप्लाई कैसे करना है, तो एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपको उसका प्रिंट आउट निकालना है। उसके साथ अपने सारे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, जैसे कि education qualification, ID proof, address proof, date of birth proof, residence proof, जितने भी आपके पास डॉक्यूमेंट है सारे लगा के सेल्फ अटेस्ट करके वो आपको उनकी एक पीडीएफ बनानी है दोस्तों। वो पीडीएफ बनाने के बाद आपको मेल करनी है और उस मेल आईडी पे सब्जेक्ट में मेंशन करना है application for the post of associate fellow, और आपको वो अटैच करके D J B A C T one at the rate Gmail dot com पे सेंड करनी है। ध्यान से समझना दोस्तों, यहाँ पे आपको मेल करनी है विद इन फोर्टी फाइव डेज। तीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को ये नोटिफिकेशन आउट हुआ था, विद इन फोर्टी फाइव डेज आपको पहुंच जानी चाहिए। तो वीडियो कैसे लगी आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। Thank you so much for watching my videos.